Good morning girls. Yesterday we have completed our lesson 1. Now we will start our lesson number 2 and the name of our lesson 2 is The Nature. In this lesson we taught about different type of nature of creatures. इस लेसन में हम अलग अलग तरीके के क्रीचर्स के मतलब जीवों के स्वभाव के बारे में पढ़ेंगे। Once upon a time an old man lived in a village. एक समय की बात है, एक गाँव में एक बुजुर्ग व्यक्ति रहता था। He was a saintly person. The old man was known for his principles and good nature. वो जो आदमी था वो बहुत ही, वो कैसा था, एक संत आदमी था और सभी लोग जो गाँव के थे उसको इस तरीके से जानते थे कि वो बहुत ही अच्छा आदमी है। He was respected by everyone. वो हर व्यक्ति के द्वारा सम्मान प्राप्त करता था। People often come to him to seek advice in different matters. लोग उसके पास में अलग अलग तरह के मामलों में उसकी सलाह लेने के लिए आते थे। One day he was meditating. एक दिन वो क्या कर रहा था, ध्यान कर रहा था। वो कौन था? संत था। वो संत था तो वो क्या कर रहा था, ध्यान कर रहा था। Near a river he was sitting under a tree. वो कहाँ बैठा था? एक नदी के पास में और पेड़ के नीचे बैठा हुआ था। He was totally engrossed in his meditation. वो पूरी तरह से अपने ध्यान में लीन था। Suddenly a scorpion fell from the tree into the river in wounded condition. तब क्या हुआ, अचानक उस पेड़ के ऊपर से एक स्कॉर्पियन मतलब क्या गिरा, बिच्छू, और कहाँ गिरा, बिल्कुल घायल अवस्था में नीचे गिरा। His concentration was disturbed by the sound of the ripples found in the water. तब क्या हुआ, वो जो संत था उसका ध्यान भंग हो गया। किसकी वजह से? नदी की जो छोटी छोटी लहरें होती है उनकी आवाज की वजह से उस संत आदमी का ध्यान भंग हो गया। It was drowning with the waves of the river because it didn't know how to swim. वो जो बिच्छू था, क्या हुआ, वो अंदर पानी के अंदर डूबने लगा। क्यों डूबने लगा? क्योंकि उसे मालूम नहीं था कि तैरते कैसे हैं। The old man was very kind. He could he could not meditate any more and started praying. अब वो जो ओल्ड मैन था वो बहुत ही दयालु था, तो उसने अपना जो ध्यान था उसको उसने बंद कर दिया आगे और उसने अपना मेडिटेशन नहीं किया और क्या किया, उस स्कॉर्पियन की, बिच्छू की जान बचाने के लिए उसने गॉड से प्रार्थना करना शुरू किया। Finally he Picked up the scorpion in his hand and try drop it on the river bank. अब उसने क्या किया? ये कोशिश की कि मैं क्या करूँ, इस बिच्छू को धीरे से उठा लूँ और इसको रिवर बैंक पे मतलब नदी के किनारे छोड़ दूँ, ताकि क्या हो, इसकी जो जान हो वो बच जाए। जो बिच्छू है वो कहाँ रहता है? जमीन पे रहता है, मिट्टी में रहता है। तो यदि उसको रिवर बैंक पे छोड़ दिया जाएगा, नदी के किनारे पे छोड़ दिया जाएगा, तो वो क्या होगा, उसकी लाइफ सेव हो जाएगी। But as soon as he took it up in his hand, the scorpion stung his hand. लेकिन जैसे जैसे वो जो संत व्यक्ति था वो उस बिच्छू को अपने हाथ में उठाता है, वैसे ही बिच्छू क्या करता है, उसके हाथ में काट खाता है। The old man cried with pain and the scorpion fell into the river. अब क्या हुआ, जैसे ही बिच्छू ने काटा तो जो ओल्ड मैन थे, संत व्यक्ति थे, वो जोर से दर्द से चीखे और जब वो चीखे तो उनके हाथ से क्या हुआ, वो जो बिच्छू था वो गिर गया। Again it again started drowning, और फिर से वो पानी के अंदर डूबने लगा। The old man first saw it drowning for some time but could not resist and again picked up. जो ओल्ड मैन थे उन्होंने उसको डूबते हुए देखा, लेकिन वो ज़्यादा समय तक ऐसा नहीं कर पाए और उन्होंने क्या किया, फिर से उसको अपने हाथ में उठाया उसकी लाइफ को बचाने के लिए। The scorpion stung again and he cried with pain every louder and the scorpion again fell in the water. अब फिर से क्या हुआ, जैसे ही उन्होंने फिर से उठाया उस स्कॉर्पियन को, तो फिर से उनको उस स्कॉर्पियन ने फिर काटा, फिर से बिच्छू ने काटा। इस बार फिर वो जोर से चीखे और जब वो चीखे तो फिर से उनके हाथ में से बिच्छू पानी में गिर गया। This happened several times. इस तरह की जो घटना है ये बार बार हुई। The old man couldn't see it drown and die and the scorpion also couldn't escape any chance of is this was its character. जो बूढ़ा व्यक्ति था, ओल्ड मैन था, वो क्या था, संत था, तो उसका स्वभाव था कि वो किसी भी व्यक्ति को, वो उसकी जान को बचाना चाहता था। और जो स्कॉर्पियन था उसका नेचर क्या है कि, कि कोई भी व्यक्ति मेरे पास में आए तो उसको काट लेना। ये किसका नेचर था, बिच्छू का। तो बिच्छू अपने कैरेक्टर के अकॉर्डिंग, अपने नेचर के अकॉर्डिंग काम कर रहा था और जो संत व्यक्ति थे वो अपने नेचर के अकॉर्डिंग उसको बचाने की कोशिश कर रहे थे।
A villager was standing on the bank and watching all this happening. एक जो गाँव का व्यक्ति था, वो वहाँ पे खड़ा था और वो इस सारी घटना को देख रहा था। He first thought that the old man must not be knowing the nature of the scorpion. उसको पहली बार क्या लगा कि जो ये ओल्ड मैन है, संत आदमी है, इनको बिच्छू के नेचर के बारे में नहीं मालूम है। So he warned him and said what are you doing. तो वो क्या करता है, उनको चेतावनी देता है और कहता है कि आप ये क्या कर रहे हो, what are you doing, आप क्या कर रहे हो, don't you know this is a scorpion, क्या आप जानते नहीं हो कि ये क्या है, एक बिच्छू है, स्कॉर्पियन है। Even touch it and you are holding in in your hand. इसको तो हम किसी को उठाना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये कैसा है, it is very dangerous, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है, तो इसको तो टच भी नहीं करना चाहिए। और आपने तो इसको अपने हाथ में पकड़ रखा है। Whenever you touch you catch it, the scorpion will sting you even if you do any good because it will not change its nature of stinging. आप क्या कर रहे हो, आप तो इसके साथ में अच्छा व्यवहार कर रहे हो, लेकिन ये इस बात को नहीं समझता है। और लेकिन दूसरा, यदि अच्छा व्यवहार करने के बाद में भी हमको बुराई ही मिले तब हमको ऐसे व्यक्ति के ऊपर दया नहीं करना चाहिए। ऐसा किसने कहा? उस गाँव वाले व्यक्ति ने। There is no use to be good in return of bad. यदि हमको अच्छाई के बदले में बुराई मिले तो ऐसा काम हमको कभी भी नहीं करना चाहिए। The old man said, my dear brother, मेरे प्यारे भाई, neither I can give up my nature of kindness nor the scorpion can leave its nature of stinging. तो उस संत व्यक्ति ने क्या कहा कि मेरे प्यारे भाई, जिस तरीके से ये जो बिच्छू है ये अपना काटने का स्वभाव नहीं बदल सकता है, और मैं क्या हूँ, संत हूँ, तो मैं भी किसी की जान को बचा लेने का अपना स्वभाव नहीं बदल सकता। When it does not leave its bad habit, how can I forget my good habit? जब ये अपनी बुरी आदत को नहीं छोड़ सकता है, ये तो काटता है ना लोगों को, जो स्कॉर्पियन होता है, बिच्छू होता है, वो लोगों को काटता है, और काटना क्या है, अच्छी आदत है क्या? नहीं, ये तो बहुत बुरी आदत है। लेकिन जब बिच्छू अपनी बुरी आदत को नहीं छोड़ सकता तो मैं तो ह्यूमन बीइंग हूँ, संत हूँ, और मेरा क्या काम है, दूसरों की जान बचाना, तो फिर मैं अपनी आदत को क्यों छोड़ूं?
Ultimately the old man was successful in picking up the scorpion and dropping it on the bank of the river. At last क्या हुआ कि जो ओल्ड मैन थे, संत व्यक्ति थे, उन्होंने आखिर में उस बिच्छू को उठा लिया और कहाँ छोड़ दिया उसको? उसकी जान बचा के उसको नदी के किनारे पे छोड़ दिया। Now he looked happy and satisfied as he had saved a life. अब वो बहुत ही खुश और संतुष्ट दिख रहे थे। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक जीवन को बचाया है। भले से बिच्छू बहुत छोटा सा जीव है, लेकिन है तो आखिर वो गॉड का बनाया हुआ एक क्रीचर, और उन्होंने उसकी जान को बचाया था, इसलिए वो बहुत ही खुश हुए। He told the villager, why are you getting perturbed? We both are performing our duties according to our nature. उसने विलेजर से कहा कि तुम मुझे ऐसा करने से क्यों रोक रहे थे? हम दोनों ही अपनी अपनी ड्यूटी कर रहे थे। The villager asked in amazement, what do you mean by duty? जो विलेजर था उसको बहुत आश्चर्य हुआ और उसने आश्चर्य से क्या पूछा कि आपका इस बात से क्या मतलब है कि हम अपनी अपनी ड्यूटी कर रहे थे? Yes my dear brother, duty. हाँ भाई, हम अपनी अपनी ड्यूटी निभा रहे थे। Replied the old man, my duty according to my nature is to save the life of every living being. मेरी जो मेरा स्वभाव है वो मेरे नेचर के हिसाब से है कि मेरा क्या काम है, मैं संत हूँ तो दूसरों की जान बचाना मेरा स्वभाव है। And the scorpion duty according to its nature, और जो स्कॉर्पियन थी उसका ड्यूटी अपने नेचर के अकॉर्डिंग था। Is to sting any living being it comes across, कि कोई भी व्यक्ति यदि उसके पास आ जाए तो उसको काट खाना, ये बिच्छू का स्वभाव था, इसलिए वो काट रहा था। न तो वो कोई अच्छा काम कर रहा था, न ही कोई बुरा काम कर रहा था। The villager was really amazed to hear the words of the old man and realise that nature does not change. अब जो विलेजर था, गांव वाला व्यक्ति था, उसको वास्तव में आश्चर्य हुआ इन शब्दों को सुन के कि ये ओल्ड मैन क्या कह रहा है। वास्तव में हम कभी भी किसी के स्वभाव को नहीं बदल सकते हैं। तो गर्ल्स, कैसी लगी आपको स्टोरी? अब मुझे ये भी बताइए कि आपने इस कहानी से क्या सीखा। What is the moral of the story? So the moral of the story, every living है every living being has its own nature and he she behaves according to that. हर व्यक्ति का, हर लिविंग बीइंग का अपना एक नेचर होता है और वो उसी के अकॉर्डिंग अपना बिहेवियर करते हैं।